Hey guys, welcome back to another video. I hope आप सभी काफ़ी अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मार्केट की अपडेट्स के बारे में, क्योंकि काफ़ी लोग पैनिक के अंदर आ गए हैं क्योंकि मार्केट के अंदर हमें एक हैवी क्रैश देखने को मिला है। bitcoin के प्राइस की बात करें तो after a long time bitcoin का प्राइस फोर्टी थाउजेंड डॉलर के भी नीचे चला गया है। तो मार्केट के बारे में बात करेंगे कि क्या यहाँ पे सिनेरियो रह सकता है, क्या आपको अपने अल्ट कॉइन्स होल्ड करने चाहिए, क्या आपको अपना bitcoin होल्ड करना चाहिए, या फिर मार्केट के अंदर हमें और क्रैश देखने को मिल सकता है या नहीं, इसी के बारे में बात करेंगे। मेक श्योर इस वीडियो को एंड तक पूरा देखिएगा, काफी हेल्पफुल आपके लिए वीडियो रह सकती है। सबसे पहले हम बात करें bitcoin की, तो यहाँ पे bitcoin ने ऑल मेजर सपोर्ट्स ब्रेक कर दी है। जैसे कि हमने आपको रिसेंट वीडियोस के अंदर बताया था कि forty seven thousand, forty eight thousand पे हमें एक हैवी सपोर्ट देखने को मिल रही है, और अगर वो ब्रेक होती है तो हमें bitcoin का प्राइस सीधा forty three, forty four thousand dollar देखने को मिलेगा। और अगर जैसे ही वो ब्रेक होगी हमें सीधा bitcoin का प्राइस थर्टी एट थाउजेंड डॉलर देखने को मिल सकता है। और वैसा ही हुआ, सभी सपोर्ट्स जो थी वो ब्रेक हुई और bitcoin का प्राइस जो है वो thirty eight thousand five hundred dollar तक चला गया था अभी से थोड़ी देर पहले। और अभी की बात करें तो थोड़ी सी रिकवरी यहाँ पे हमें देखने को मिल रही है, ऑलमोस्ट forty thousand five hundred dollar पे अभी bitcoin का प्राइस चल रहा है। यहाँ पे टू हंड्रेड ई एम ए थी वो भी ब्रेक हो चुकी है, जो भी मेजर सपोर्ट्स थी हमें ब्रेक होती हुई दिखी है। एंड ऐसा इंडिकेशन हमने पास्ट की वीडियोस के अंदर भी आपको दिया था, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं सिक्सटी थाउजेंड डॉलर पे जो हैवी रेजिस्टेंस हमें देखने को मिल रही थी वो ब्रेक करना बहुत ही ज्यादा जरूरी था, क्योंकि वहां से आप देख सकते हैं तीन चार बार टच करके bitcoin जो है रिजेक्ट हुआ एंड bitcoin का प्राइस नीचे गिरना स्टार्ट हुआ। यहाँ पे अगर हम देखें तो हमें हेड एंड शोल्डर पैटर्न भी देखने को मिला था, जिसका ब्रेकआउट जो है वो नीचे की तरफ हुआ एंड काफी हैवी डंप हमें यहाँ पे देखने को मिला। अब हम बात करें नेक्स्ट सपोर्ट की, तो हमें ऑलमोस्ट थर्टी एट थाउजेंड डॉलर पे एक अच्छी सपोर्ट देखने को मिल रही है एंड I hope कि यहाँ से हमें एक अच्छा पंप देखने को मिल सकता है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि किस वजह से हमें इतना डंप मार्केट के अंदर देखने को मिल रहा है। सबसे पहले जैसे कि आपको पता होगा कि tesla वाली जो न्यूज आई थी, एलन मस्क की तरफ से नेगेटिविटी आनी स्टार्ट हुई कि tesla जो है वो एक्सेप्ट नहीं करेगी bitcoin को एज ए पेमेंट मेथड, या फिर bitcoin के बारे में उन्होंने बोला कि ये पूरा सेंट्रलाइज है, डिसेंट्रलाइज नहीं है, इसकी कोई वैल्यू नहीं है। तो उसकी वजह से मार्केट पैनिक के अंदर आनी स्टार्ट हुई और आप देख सकते हैं bitcoin जो है उसी पोजीशन पे पहुंच गया जहां पे tesla ने bitcoin को प्रमोट करना या फिर एलन मस्क ने bitcoin के बारे में बात करनी स्टार्ट की थी। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये वो दिन है जब tesla ने बोला था कि वन पॉइंट फाइव बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट की है tesla ने bitcoin के अंदर, और यहां से bitcoin के अंदर काफी हैवी स्पाइक हमें देखने को मिला था। एंड अभी bitcoin जो है वो सेम टाइम सेम प्राइस के ऊपर आ चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एट्थ ऑफ फैब को ये न्यूज आई थी, ये आप देख सकते हैं एट्थ ऑफ फैब को हमें वन पॉइंट फाइव बिलियन डॉलर की न्यूज देखने को मिली थी और फाइनली bitcoin वापस यहाँ पे आ गया है। सो एलन मस्क का या फिर tesla का जो भी इंपैक्ट था वो फाइनली खत्म हो चुका है एंड अब हम होप करते हैं कि यहाँ से bitcoin जो है वापस ऊपर की तरफ जाता हुआ हमें दिखेगा। उसके बाद नेक्स्ट की बात करें तो हमें और फंड्स देखने को मिले मार्केट के अंदर से। जैसे आप देख सकते हैं कि चाइना की तरफ से रिसेंटली फंड आया कि चाइना जो है वो बैन कर रही है bitcoin को, बट ये फालतू की न्यूज हमने आपको ट्विटर के ऊपर भी अपडेट किया था, टेलीग्राम के ऊपर भी अपडेट किया था कि चाइना की तरफ से पास्ट के अंदर कम से कम पचास से सौ बार बैन की न्यूज आ चुकी है, तो इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है कि चाइना बैन करती है नहीं करती। जैसे कि हमने आपको पहला भी बताया कि किसी भी कंट्री किसी भी गवर्नमेंट का कोई भी फर्क नहीं पड़ता है bitcoin के ऊपर। शॉर्ट टर्म के अंदर इन न्यूज की वजह से मार्केट के अंदर फंड क्रिएट हो जाते हैं, क्योंकि नए लोग जो मार्केट के अंदर आ रहे हैं वो समझते नहीं है मार्केट को अच्छे से, बट इन न्यूज़ की वजह से पैनिक सेलिंग करनी स्टार्ट कर देते हैं और लॉस में मार्केट से एग्जिट हो जाते हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें फियर एंड ग्रीड इंडेक्स की, तो वो भी एक्सट्रीमली फियर के ऊपर चल रहा है और यहाँ से हमेशा हमें मार्केट के अंदर जंप देखने को मिलता है, क्योंकि इस पोजीशन पे आके जो सेलर्स होते हैं वो मोस्टली मार्केट के अंदर से निकल जाते हैं और नए बायर्स आना स्टार्ट होते हैं। अब हम यहाँ पे बात करें तो आप देख सकते हैं कि माइकल सेलर वगैरह जो कि इंस्टीट्यूशंस है, उन्होंने फोर्टी थ्री थाउजेंड डॉलर पे, फिफ्टी थ्री थाउजेंड डॉलर पे, फिफ्टी थाउजेंड डॉलर पे काफी बिटकॉइंस बाय किए हैं। तो ये कभी भी bitcoin का प्राइस ज्यादा नहीं गिरने देंगे। अगर ये इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आप सोच सकते हो ये स्मार्ट मनी है, जो कि इनको एक्सपीरियंस है मार्केट का इतने सालों का, तो ये कभी भी ऐसी चीज के अंदर इन्वेस्ट नहीं करेंगे जो लॉन्ग टर्म के अंदर सर्वाइव ना कर सके। तो आप यहाँ पे इस चीज का पैनिक छोड़ दीजिए कि मार्केट एकदम खराब हो चुकी है, मार्केट डंप हो चुकी है। जी हाँ, यहाँ पे आपको थोड़ा सा फड या फिर थोड़ा सा पैनिक मार्केट के अंदर देखने को मिल सकता है, जिसकी वजह से हमें थोड़े बहुत क्रैशेस देखने को मिले हैं। साथ साथ आप देख सकते हैं मीम कोइंस वगैरह आए, हमने आपको पहले भी इतनी बार अपडेट किया था, जो कि ये meme coin, doge coin, safe moon, ये शिबा इनू, पता नहीं कैसे कैसे कोइंस आ रहे थे मार्केट के अंदर, जिसकी वजह से इतनी ज्यादा पंप हो रही थी मार्केट। तो ये अच्छे नहीं है मार्केट के अंदर। छोटे मोटे कॉइन ठीक है जिनकी मार्केट कैप एक मिलियन डॉलर, पांच मिलियन डॉलर, दस मिलियन डॉलर है, उनमें इतना फर्क नहीं पड़ता है, उसमें आप इन्वेस्ट भी कर सकते हो। लेकिन ये जो हाई मार्केट कैप वाले कॉइन्स थे जैसे कि सेफ मून, डोज कॉइन, इनकी वजह से पूरी मार्केट खराब हुई, क्योंकि वंस इन्होंने क्रैश करना स्टार्ट किया वितालिक बुतरिन ने जब सेल किए शिबा इनू टोकन, तो उसकी वजह से मार्केट क्रैश हुई और उसके बाद से मार्केट रिकवर नहीं हो रही है। साथ ही साथ चाइना का फंड आया, एलन मस्क वाला फंड आया, तो मार्केट के अंदर हमें हैवी क्रैशेस देखने को मिले। बट अब हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि यहाँ से वापस हमें पंप देखने को मिल सकते हैं। एंड अब मैं उन लोगों को बता देना चाहता हूँ जो सोच रहे हैं कि बुल मार्केट जो है यहाँ पे एंड हो चुकी है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने वीकली चार्ट ओपन किया हुआ है, यहाँ पे ट्वेंटी वन ई एम ए के नीचे चल रहा है अभी bitcoin, बट अभी तक वीकली क्लोजिंग नहीं हुई है। हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आने वाले इस वीक की एंड तक हमें bitcoin का प्राइस इजीली वापस फोर्टी सेवन थाउजेंड डॉलर या फोर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर के ऊपर देखने को मिल सकता है। अब रही बात बुल रन एंड होने की, तो अगर हम पास्ट के बुल रन की बात करें जो कि टू थाउजेंड सेवनटीन के अंदर आया था या फिर टू थाउजेंड थर्टीन के अंदर आया था, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे भी हमें बुल रन के अंदर बीच में मेजर करेक्शंस देखने को मिलती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फोर्टी परसेंट की करेक्शन देखने को मिली, यहाँ पे हमें थर्टी फाइव परसेंट की करेक्शन देखने को मिली, और भी हमें करेक्शंस देखने को मिली। आप यहाँ पे देख सकते हैं टू थाउजेंड सेवनटीन का जो बुल रन स्टार्ट हुआ था तब भी हमें एक हैवी करेक्शन देखने को मिली थी। और यही बात अगर हम टू थाउजेंड थर्टीन की करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कैलकुलेट करें तो आपको पता लगेगा कि ऑलमोस्ट हमें फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट करेक्शंस भी बुल रन के अंदर देखने को मिलती है। आप देखते हैं सिक्सटी फाइव परसेंट, तो आपको वो भी पैनिक की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहां से जब ये करेक्शंस पूरी हो जाती है, जो सेलर्स होते हैं, जो वीक हैंड्स होते हैं मार्केट के अंदर, जो नए नए लोग आते हैं जो मार्केट को होल्ड नहीं कर पाते, वो वहां से निकल जाते हैं। उसके बाद हमें असली पंप मार्केट के अंदर देखने को मिलता है। और मेरी एक्सपेक्टेशन अभी के टाइम में यही है कि जो इसके बाद अभी एक क्रेजी पंप आने बाकी है अल्टकॉइन के अंदर, जो आपने टू थाउजेंड सेवनटीन के अंदर देखे थे, जहां पे एक दिन के अंदर प्राइसेस फाइव हंड्रेड, वन थाउजेंड परसेंट pump हुए थे, तो वो टाइम अभी भी आना बाकी है। और वो जब टाइम आएगा तो, तो आपको ऐसी रैली कुछ देखने को मिलेगी, कंटिन्यूस हैवी पंप देखने को मिलेंगे मार्केट के अंदर, जब अल्टकॉइन के प्राइसेस एक दिन के अंदर आपको two x, three x, five x होते हुए दिखेंगे, और वो टाइम हमें हो सकता है एक महीने बाद, दो महीने बाद देखने को मिले, बट डेफिनेटली वो टाइम आएगा। bitcoin का price almost fifty thousand dollar तक स्टेबल हो सकता है आने वाले दिनों में, हो सकता है हफ्ता लग जाए या दस दिन लग जाए, बट जैसे ही फिफ्टी थाउजेंड डॉलर के आसपास स्टेबल हो जाएगा वहां से हमें एक अच्छा पंप मार्केट के अंदर देखने को मिल सकता है। क्योंकि यहाँ से ये जो आप फियर एंड ग्रीड इंडेक्स देख रहे हैं, यहाँ पे एक्सट्रीमली फियर से मार्केट थोड़ी थोड़ी रिकवर होनी स्टार्ट होगी एंड जैसे ही हमें रिकवरी देखने को मिलती है मार्केट के सेंटीमेंट चेंज होंगे और वहां पे हमें अच्छी ग्रोथ देखने को मिल सकती है। जैसे कि हमने आपको बताया कि जो लोग पैनिक के अंदर है, जिन लोगों का लॉस चल रहा है, तो आपको सिंपल करना है, अगर आपके कॉइन्स लॉस में है तो आपको होल्ड करना है, अगर आपके पास और फियाट है तो आप डिप्स के अंदर बाय करना स्टार्ट करो, और अगर आपका पोर्टफोलियो डाउन है, आपको पैनिक हो रहा है तो जस्ट आप इग्नोर करो और चिल करो, क्योंकि आने वाले अभी नहीं तो दस से पंद्रह दिन के अंदर वापस आपका पोर्टफोलियो रिकवर होगा। इसीलिए हम आपको हमेशा से रिकमेंड करते थे कि हमेशा कुछ ना कुछ पार्ट अपना बीटीसी या यूएसडीटी के अंदर जरूर रखें, ताकि जब भी डिप आए आपको हैवी क्रैशेस देखने को मिले मार्केट के अंदर, वहां पे आप डिप बाइंग कर सकें। अभी मैं खुद bitcoin या फिर दूसरे altcoins बाय कर रहा हूं डिप के अंदर, क्योंकि मैंने साइड में अपना थोड़ा पोर्टफोलियो के अंदर से यूएसडीटी के अंदर हमेशा रखता हूं मैं, तो अभी वो काम आएगा डिप बाइंग के लिए। और अगर आपको फिर भी दर्द हो रहा है अपने पोर्टफोलियो को नीचे जाता देखते हुए, तो उसका एक सोल्यूशन है, आप राधे मूवी देख लीजिए, क्योंकि दर्द ही दर्द को काटता, तो आपको वहां पे थोड़ा सा सुकून मिलेगा कि चलो ठीक है, कुछ तो अच्छा हो रहा है जिंदगी के अंदर, क्योंकि आप वो मूवी देखोगे तो आपको और ज्यादा बैड फील होगा और आप इस दर्द को अपने भूल जाओगे। बाकी पैनिक करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, थोड़ा सा हार्ड टाइम I know, जो लोग नए मार्केट के अंदर आ रहे हैं, जिन्होंने देखा नहीं है, उनको थोड़ा सा डर लग रहा होगा, बट ये एक मार्केट साइकिल है, मार्केट कभी भी स्ट्रेट अप मूव नहीं कर सकती, हमेशा ऊपर जाएगी तो नीचे भी आएगी, then वापस ऊपर हमें मार्केट देखने को मिलती है। जो लोग एक्सपीरियंस्ड है, जिनको दो साल तीन साल चार साल हो गए हैं मार्केट के अंदर, उनको इतना पैनिक नहीं हो रहा होगा I know, क्योंकि वो लोग ट्रेंड हो चुके हैं इस चीज को देख देख के, उन्होंने बार बार ये चीजें देखी हैं और वो इस चीज को समझते हैं। तो मैं सभी न्यूबीज या जो नए लोग मार्केट के अंदर आ रहे हैं उनको ये बोलूंगा, आपको पैनिक करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। ये ऐसा टाइम है, अगर आप यहाँ पे sell कर दोगे तो बड़े प्लेयर्स जो हैं, जो आपको लगता है कि जो भी नेगेटिव बातें कर रहे हैं, वो इसीलिए प्राइस को गिराते हैं ताकि वो खुद डिप के अंदर बाइंग कर सके। सो जो आप यहाँ पे sell कर रहे होगे वो लोग यहाँ पे बाय कर रहे होंगे डिप में, तो ऐसी गलती बिल्कुल भी मत करना। अगर आपके पास फंड्स है तो आप डिप के अंदर बाइंग स्टार्ट कीजिए अपनी, क्योंकि यहाँ पे आपकी एक अच्छी एवरेज होगी। Thirty six thousand dollar, thirty five thousand dollar पे हमें अच्छी सपोर्ट देखने को मिलेगी और जल्दी हम एक्सपेक्ट करते हैं कि हमें प्राइसेस वापस fifty five thousand dollar, fifty thousand dollar देखने को मिले, ताकि अल्ट कॉइन के अंदर जैसे पहले रैली चल रही थी काफी अच्छी, वैसे ही हमें रैली देखने को मिले। क्योंकि अगर हम bitcoin डोमिनेंस की बात करें तो वो भी इस टाइम पे काफी ज्यादा ड्रॉप हो चुकी है। तो यहाँ पे जब नया मार्केट के अंदर पैसा आएगा तो वो सब अल्ट कॉइन के अंदर मूव होने वाला है, तो यहाँ पे हमें अल्ट कॉइन के अंदर हैवी पंप्स देखने को मिलेंगे। बाकी हम टोटली आपको अपडेटेड रखेंगे हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर, तो मेक श्योर आप हमारा टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखें, वहां पे आपको प्रॉपर अपडेट्स मिलती रहेगी। अगर आपने हमें टेलीग्राम और ट्विटर के ऊपर फॉलो नहीं किया है तो आप जरूर कर लीजिए, क्योंकि ट्विटर पे भी हम आपको अपडेट्स देते रहते हैं, काफी बड़े बड़े गिव अवेज भी करते हैं हम, तो मेक श्योर हमें दोनों जगह पे फॉलो कीजिए। बाकी आपके क्या ओपिनियन है इसके बारे में, आपका क्या सोचना है कि मार्केट यहाँ से कहाँ पे मूव कर सकती है एंड आपको कितना टाइम हुआ है मार्केट के अंदर, दो साल तीन साल या आपको कुछ महीने हुए हैं, तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइए।
ताकि हमें भी पता लगे कौन लोग मार्केट के अंदर नए आ रहे हैं या फिर आपको पैनिक हो रहा है या नहीं हो रहा। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक और अच्छी वीडियो के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखिएगा, मुस्कुराते रहिएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।